स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ के ईवीएस का chapter six balance diet. Balance diet क्या होती है? ये वो डाइट होती है जो हमारे बॉडी को पूरा न्यूट्रिशन देती है। ये ये वो डाइट होती है जो हमारी बॉडी को फुल न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है, जिससे हमारी बॉडी अच्छे से ग्रो कर सके, हमारी बॉडी की अच्छी ग्रोथ हो। ठीक है, हमारी बॉडी एक मशीन होती है जो लगातार काम कर रही होती है, इसलिए जैसे कोई मशीन होती है, कोई बाइक चल रही है, उसे पेट्रोल चाहिए होता है, वैसे हमारी बॉडी एक मशीन है, उसे हमें फ्यूल चाहिए होता है, और फ्यूल वो फ्यूल होता है एनर्जी, और वो एनर्जी कहाँ से आती है? न्यूट्रिशन से। इसलिए हमें ऐसे फूड्स खाने चाहिए जो हमें न्यूट्रिशन प्रोवाइड करें। आ जाता है हमें पानी ज़्यादा पीना चाहिए। वी आ, हमारी बॉडी को पानी ज़्यादा चाहिए होता है। पानी हमें न्यूट्रिशन नहीं प्रोवाइड करता है, पर फिर भी हमें पानी ज़्यादा चाहिए होता है क्योंकि ये हमारी बॉडी को ग्रो करने में हेल्प करता है। क्योंकि जैसे हमारी बॉडी को क्या चाहिए, जैसे हमारी बॉडी को चाहिए थोड़ा सा वाटर कहीं चाहिए किसी के साथ मिक्स करने के लिए या प्रोटीन्स में मिक्स करने के लिए, तो हमें वाटर इसलिए लेना चाहिए ताकि हमारी बॉडी में वाटर की कमी ना हो। फिर फूड हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, क्यों? क्योंकि वो न्यूट्रिशन देते हैं और न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन देते हैं वो हमें, और न्यूट्रिशन से ही हमें एनर्जी मिलती है। ठीक है, हमारी पूरी डाइट में सिर्फ एक फूड ही हमें पूरा न्यूट्रिशन नहीं दे सकता, हमें अलग अलग फूड्स खाने होंगे। जैसे हमें मिल्क के डेयरी प्रोडक्ट्स खाने चाहिए, हमें ब्रेड और सीरियल्स खाने चाहिए, सीरियल दालें, हमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाने चाहिए, हमें फैट्स चीज़ें खानी चाहिए, मीट, फिश, बीन्स, ये बहुत सारे बच्चे नहीं खाते हैं, कोई मीट वगैरह नहीं खाते, तो उन्हें ये सारी डाइट्स तो लेनी चाहिए। ठीक है, फिर हमारी बॉडी जो होती है उसे प्रॉपर डाइट चाहिए होती है अच्छे से काम करने के लिए, क्योंकि एक मशीन जब एक भी पार्ट उसका ख़राब हो जाता है तो वो पूरी ख़राब हो जाती है। तो जब हमें एक डाइ हम जो खाना खाते हैं, जब उससे हमें proteins, fats, carbohydrates, vitamins, minerals सब कुछ मिल रहा होता है, तब हम उसे बोलते हैं बैलेंस्ड। ठीक है, Balanced DIET क्या होती है? Balanced DIET होती है good health involves drinking enough water, हमारी अच्छी सेहत के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, and eating the right amount of edibles from the four main food group, that is carbohydrate, proteins, fats, vitamin and minerals. हमें सबसे ज़्यादा खाना उसमें से खाना चाहिए जो हमारी चार कैटेगरीज हैं फूड की। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट्स, फिर प्रोटीन्स, फिर फैट्स, विटामिन्स, फिर मिनरल्स। ठीक है, फिर each of them perform a specific function for our body, मतलब सब अलग अलग फंक्शन काम करते हैं। कोई हमारी बॉडी को अच्छे से हील करने में काम आता है, कोई हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। और जब हम कोई फील हमें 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 बहुत कमज़ोरी सी होती है, तब हम अगर एनर्जी कंटेनिंग फूड खाते हैं तो हमें बहुत अच्छी एनर्जी आ जाती है। और जब हम कभी बहुत ज़्यादा खाना खाने लग जाते हैं तब हम हो जाते हैं ओवरवेट।
मतलब ओवरवेट। हमें ज़्यादा खाना कभी भी नहीं खाना चाहिए, हमें हमेशा BALANCED DIET लेनी चाहिए। मतलब अगर आप दो चपाती खाते हो तो आपको दो ही चपाती खानी चाहिए, कभी आप चार कभी पांच ऐसे खाओगे तो फिर ओवरवेट में रिजल्ट करेगा, ठीक है। तो BALANCED DIET हमेशा आपको लेनी चाहिए। BALANCED DIET का मतलब होता है means eating food from which the four main group in rich in right proportion. ये जो चार ग्रुप्स हैं इसमें हमें सही मात्रा में हमको इन चारों ग्रुप्स का, इन चारों ग्रुप्स में से हमें खाना खाना चाहिए। ये आती है हमारी कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट्स हमारी डे टू डे एनर्जी, जो जैसे हम दौड़ रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, जैसे अभी हम खेलने चले गए, अभी हम दौड़ने चले गए, तो उस टाइम जो जल्दी एनर्जी प्रोवाइड करता है ना, वो होता है हमारे कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स हमें बहुत फटाफट एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। और कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर हमारे आते हैं पोटेटोज यानी आलू, सीरियल्स यानी दाल, राइस यानी चावल और ब्रेड। ब्रेड तो आपको पता ही होगा, ये ऐसी दिखती है ब्रेड, ठीक है। फिर हमारे आते हैं नेक्स्ट कैटेगरी आती है हमारी प्रोटीन्स। प्रोटीन्स हमें जो एनर्जी प्रोवाइड करते हैं वो हमारी ग्रोथ, हमारी सेल्स जो होते हैं, हमारे सेल्स होते हैं ना बॉडी के अंदर सेल्स, और इन सारी सेल्स को मिलकर एक टिश्यूज बनती है। सेल्स और टिश्यूज को हम एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। ये किसे एनर्जी प्रोवाइड करते हैं? हमारे डे टू डे एक्टिविटीज के लिए। ये उन्हें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ताकि हमारी ग्रोथ हो सके और रिपेयर हो सके हमारे सेल्स और टिश्यूज की। प्रोटीन जो होता है ना, प्रोटीन हमें, protein provides energy and supplies amino acids. Protein जो होता है ना, प्रोटीन जब ऐसे, ये हमारा पूरा प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर गया, इसको जब हम ब्रेक डाउन करेंगे ये बन जाएगा एनर्जी और ये बन जाएगा एमिनो एसिड। अब एनर्जी होगी वो हमें ग्रोथ के लिए करेगी, और एमिनो एसिड क्या हो गए? Amino acid are building block that build, repair and maintain every cell in a body. Energy हमें ग्रोथ के लिए चाहिए होगी, और एमिनो एसिड क्या करेंगे, जो ये ग्रोथ का काम होगा ना, वो ग्रोथ का काम ये एमिनो एसिड्स करेंगे। जैसे हमारी बाइक होती है, बाइक चलती किससे? बैटरी से। बैटरी अंदर है मतलब बाइक का सेल्फ वगैरह सब अच्छे से काम करेगा, और बैटरी को एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है? हमारा फ्यूल। तो हमारा साथ फ्यूल है हमारा एनर्जी, और हमारी बैटरी का काम कर रहे हैं एमिनो एसिड्स, ठीक है। और हमारे प्रोटीन्स के एग्जाम्पल्स हैं fishes, nuts, egg, seeds, chicken, beans, meat, soybeans, pulses. जो मीट नॉनवेज नहीं खाते हैं वो मूंगफली, सीड्स यानी चा दालें, मतलब फिर बीन्स और सोयाबीन्स और दालें खा सब खा सकते हैं, ठीक है। जो नॉन वेजिटेरियन है वो तो सभी खा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है फैट्स एंड शुगर। अब फैट्स एंड शुगर क्या है? हमारी फर्स्ट कैटेगरी थी कार्बोहाइड्रेट जो हमें डे टू डे एक्टिविटीज के लिए एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। सेकंड प्रोटीन्स जो ग्रोथ के लिए। अब थर्ड आती है फैट्स एंड शुगर। अब फैट्स एंड शुगर जो हमारी एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ना, वो किसके लिए? एनर्जी Gives energy to our body that can be stored and provide a fat layer under skin to keep us warm. अब क्या होता है कि हमने जैसे खाना हमने खा लिया, अब जो खाना खाने में जब हम फैट्स खाते हैं ना, तो फैट्स क्या होते हैं, फैट्स जो एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ना, वो एनर्जी क्या करती है, जैसे हमारी स्किन है, स्किन के नीचे यहाँ पे वो एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं। ये देखें, जब हमारा मांस होता है ना, ये ये चमड़ी है, चमड़ी के अंदर नीचे मांस है, तो ये मांस किस वजह से है, क्योंकि यहाँ पे हमारे फैट्स इकट्ठे हो रहे हैं। ये फैट्स हमें क्या करेंगे, हमें गर्मी प्रोवाइड करेंगे, जिससे हमारा शरीर कोल्ड नहीं रहेगा, ठीक है। और जो फैट है, फैट के अंदर कौन कौन से विटामिन होते हैं, vitamin A, vitamin D, E and K. Fat के अंदर सबसे ज्यादा विटामिन होते हैं, ठीक है। आ, ये कौन कौन से फूड्स में पाए जाते हैं, butter, cheese, fried foods. Fat is indeed to absorb vitamin and to make hormone. जो हमारे बॉडी के अंदर इनिशियल और एसेंशियल हार्मोन्स होते हैं, उसकी ग्रोथ के लिए भी फैट्स ही यूज में आते हैं। जब हम कुछ ज़्यादा ही फैट खा लेते हैं ना, तो ये हमारे लिए अच्छा बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि हमारे हाई, क्योंकि जब हम ज़्यादा फैट खाएँगे तो हमारे अनहेल्दी होगा, और इससे हम क्या क्या बीमारी हो सकती है, इससे हमें हाई कोलेस्ट्रॉल हो सकता है, दिल की बीमारी हो सकती है, ओबेसिटी मोटापा हो सकता है। और जब हम बहुत ज़्यादा हमारे अंदर शुगर की क्वांटिटी ले लेते हैं तो हमारे टीथ को भी डैमेज हो सकता है, हमें शुगर वाली बीमारी भी हो सकती है। तो <clears throat> फैट्स में आते हैं cheese, milk, butter, ghee, meat, poultry products etcetera. Sugar में आते हैं cake, sweets, biscuit, chocolate, ice cream etcetera. तो इन सबको खाना चाहिए, लेकिन लिमिटेड लिमिटेड खाओगे तभी हमारे जो विटामिन है वो बने रहेंगे, अगर ज़्यादा खाएँगे तो वो हमारी डिजीज का कारण बन सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे दोनों पेजेस पे आपको एक्टिविटी दे रखी है, ये एक्टिविटी आपकी होमवर्क एक्टिविटी है, तो ये एक्टिविटी आप खुद से करें। और मेन डाइट होती है पूरे उसमें carbohydrate, protein, fats and sugar, और लास्ट हम करेंगे विटामिन एंड मिनरल्स। अब विटामिन एंड मिनरल्स क्या होता है, विटामिन एंड मिनरल्स हम मिनरल्स हमें इसलिए चाहिए होते हैं ताकि हमें कहीं पे भी अगर लग जाए, हमारे हमें स्ट्रांग, हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हमें विटामिन और मिनरल्स चाहिए होते हैं। विटामिन और मिनरल्स किसके लिए काम आते हैं, हीलिंग वुंड्स, मतलब हमारे जहाँ पे घाव होते हैं उसे भरने के लिए, स्ट्रॉन्ग बोन्स एंड टीथ, ये तो आपको समझ आएगा हमारे स्ट्रॉन्ग बोन्स और टीथ के लिए, ठीक है। ये हमारे हेल्पफुल होते हैं, हमारे ब्लड बनाने में हेल्पफुल होते हैं, हमारे ब्रेन सेल्स को वर्किंग, मतलब हमारे ब्रेन सेल्स को एक्टिव रखने के लिए ये काम हमारे ब्रेन सेल्स को एक्टिव रखने के लिए काम आते हैं। विटामिन मिनरल्स हमें चाहिए होते हैं ताकि हमारी आईज हेल्दी रहे, हमारी स्किन हेल्दी रहे, हमारे हेयर हेल्दी रहे, स्किन ग्लोई रहे, हेयर शाइनी रहे, ब्लड अच्छा से फ्लो हो, डाइजेशन अच्छे से हो, इसके लिए हमें चाहिए होते हैं विटामिन एंड और विटामिन एंड मिनरल्स किसके लिए चाहिए होते हैं? हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखने के लिए। मैंने आपको पहले ही बताया था इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तो हमें अगर खांसी जुकाम होगा तो हम इससे लड़ पाएँगे, हमें अगर फ्लू होगा तो हम उससे लड़ पाएँगे। और अदर डिजीजेस यानी जैसे अभी कोरोना वायरस भी चल रहा है, उससे भी हम हम फाइट कर सकते हैं, ठीक है? फिर मिनरल्स ऐसी चीज़ होती है जो हमारी बोन्स जो हमारी बोन्स को भी स्ट्रांग करने में काम आती है। और फिर विटामिन और मिनरल्स हमें फूड्स में फ्रूट्स वेजिटेबल्स में ज़्यादा मिलते हैं। फिर कैल्शियम भी मिनरल होता है। कैल्शियम आपको पता है आपके टीथ्स में पाया जाता है सबसे ज़्यादा कैल्शियम और आपकी बोन्स को हार्ड रखने के लिए, ठीक है? ये जो विटामिन और मिनरल्स होते हैं ना, ये हमारी नर्व्स और मसल्स को भी अच्छे से वर्क करने में हेल्प करते हैं, ठीक है? तो सबसे इम्पोर्टेंट जो चार होते हैं, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इन्हें तो हमें लेना ही चाहिए। और विटामिन्स हमें फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फिश और पोल्ट्री प्रोडक्ट्स या मिल्क प्रोडक्ट्स में भी पाए जाते हैं। अब मैं आपको बताऊँगी main vitamins and their functions. अब सबसे टाइप्स ऑफ विटामिन्स है विटामिन ए जो हमारी आँखों के लिए अच्छा होता है, विटामिन सी जो हमारी बॉडी के टिश्यूज में हेल्प करता है, विटामिन डी। विटामिन डी आपने सुना होगा कि कोई कोई बोलता है अगर आप सुबह सुबह जाकर धूप में बैठते हो तो सन की रेज आपको विटामिन डी देती है, क्योंकि ये तो विटामिन डी होता है वो उसमें कैल्शियम होता है, वो हमारी बोन्स और टीथ के लिए अच्छा होता है। विटामिन ई हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, हमारी स्किन ग्लोई रहती है। विटामिन ई सीरम आपने नाम सुना होगा इसका। विटामिन के हमें जो हमारी ब्लड का फंक्शन होता है उसके लिए अच्छे से हेल्प करने देते हैं। फिर मिनरल्स के फंक्शंस क्या होते हैं? मिनरल्स भी चार टाइप के होते हैं, विटामिन होते हैं पाँच टाइप के, A, vitamin A, C, D, E and K. और हमारे जो मिनरल्स होते हैं ये भी होते हैं चार टाइप के। ये होते हैं iodine, sodium, calcium and iron. Iodine होता है, ये हमारा जो थायराइड ग्लैंड होता है ना, हमारा गला, ये हमारा गला होता है ना, ये चेहरा और ये गला, ये गले के यहाँ पे थायराइड ग्लैंड प्रेजेंट होता है। ये हमारा आयोडीन का लेवल बनाए रखता है, जिससे हमारे अंदर एनर्जी रेगुलेट होती रहती है। फिर सोडियम, सोडियम जो होता है हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है ना, कि किस प्रेशर से हमारा ब्लड फ्लो कर रहा है, कभी ज़्यादा कभी कम हो जाता है, जो सोडियम होता है ना वो इसको एकदम टेम्परेचर के हिसाब से एकदम बराबर बनाए रखता है, ताकि ये हमेशा एक तरह के फ्लो में चलता रहे और ऊपर नीचे होके हम हमारे हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम ना हो। फिर कैल्शियम, कैल्शियम तो मैंने इतनी बार बता दिया कि ये बोन्स और टीथ के लिए हेल्पफुल होता है। आयरन, आयरन हमें सबसे ज़्यादा हीमोग्लोबिन देता है और हीमोग्लोबिन अगर होगा तो हमारी बॉडी में इम्यूनिटी भी बनी रहेगी। नेक्स्ट ये आपकी एक्टिविटी है, एक्टिविटी आप खुद करें। इसमें आपको कौन सा विटामिन है और कौन सा विटामिन लेस है इसको आपको टिक करना है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है वाटर।
वाटर तो सबसे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, ये आपने बहुत बार पढ़ा भी होगा कि water without without water body would stop working properly. ये हमारा होता है फ्यूल, मतलब फ्यूल होता है हमारा, जैसे पेट्रोल होता है ना वैसे। ऑल फ्लूइड जैसे milk, cold drink, juice से ये सारे वाटर, इन सब में वाटर होता है। और हम जो फूड लेते हैं ना, फूड जैसे टोमेटो, टोमेटो के अंदर भी पानी होता है, तो ये भी वाटर का सोर्स हो गया। तो हमें वाटर हमेशा लेते रहना चाहिए और कम से कम हमें दिन के छह से आठ ग्लास पानी पीना चाहिए ताकि हमारा, हमारी बॉडी हेल्दी रहे। फिर हमारी जो बॉडी है ना, हमारी बॉडी के अंदर सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट हमारे पास वाटर है हमारी बॉडी के अंदर, ताकि हमें डिहाइड्रेशन ना हो। लास्ट पॉइंट है हमारे चैप्टर का, वो है इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर। वाटर की इंपॉर्टेंस किस लिए है? क्योंकि हमें swallow, it help us to swallow the food. Swallow मतलब फूड को निगलने में हेल्प करता है। मतलब जैसे हम खाना खा रहे हैं तो हमारे मुंह में सलाइवा पैदा होता है, यानी थूक जिसे हम बोलते हैं, वो थूक भी वाटरी फ्लूइड होता है। उस, वो हमें वो हमारे फूड को अच्छे से निकलने में हेल्प करता है। इट फ्लश आउट इम्प्योरिटी, हमारी बॉडी से इम्प्योरिटीज को निकालता है। फिर it carry nutrition to all parts of body. मतलब हमारे बॉडी में जो भी जब भी वाटर होगा ना, जो भी न्यूट्रिएंट्स और विटामिन मिनरल्स जो भी हम लेंगे ना, सब पार्ट्स में इसको, सब पार्ट्स में इसको डिस्ट्रीब्यूट कौन करेगा? वाटर। ठीक है। फिर ये हमारी बॉडी टेम्परेचर को करेक्ट करने में हेल्प करता है। इस आ, क्या कहते हैं, वाटर के अंदर ऑक्सीजन भी होता है। आपको नहीं पता होगा, वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ। ओ का मतलब होता है ऑक्सीजन। इसका मतलब वाटर के अंदर ऑक्सीजन भी होती है जो हमारे सारे सेल्स तक पहुंचाती है, और ये हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में भी हेल्प करता है और हमारे जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उसे बॉडी के बाहर भी निकालने में हेल्प करता है। तो ये आपका लास्ट चैप्टर था, लास्ट पॉइंट था इस चैप्टर का। तो आपको अच्छे से चैप्टर समझ में आया होगा, हमारे जितने भी BALANCED DIET है वो आपको समझ में आई होगी कि हमें क्या-क्या खाना चाहिए और क्या ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। तो thank you for video, good.